हेलो, Indian kitchen art में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे ठेले स्टाइल कचौड़ी और आलू की सब्ज़ी, जिसको खाते ही आपको ठेले की याद आ जाएगी और ढाबे में इसी तरीके की सब्ज़ी बनके तैयार तैयार होती है। चलिए बनाते हैं। मैंने यहाँ डेढ़ कटोरी ओवरनाइट इसको भिगो के और धो के साफ़ कर लिया। अब इसको जार में डाल के पीसेंगे। हमें इसको एक साथ नहीं पीसना है, चलाते हुए फिर रोकेंगे, फिर चलाएँगे, फिर रोकेंगे, ऐसे दरदरा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ मैंने देखिए दरदरा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। देखिए किस तरीके से मैंने पीसा है, आपको इसी तरीके से पीसना है। हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें चार टेबल स्पून तेल डाला है। अब इसको गर्म होने देंगे और इसको चारों तरफ तेल से ग्रीस कर लेंगे कढ़ाई को, जिससे हमारा जो दाल है वो चिपके ना। ये देखिए हम इसमें मूंग की दाल को इसमें डाल देंगे और इसको चलाते हुए फ्राई करेंगे। देखिए, और इसको साथ ही साथ जो इस कढ़ाई में लगता जाए उसे भी छुटाते जाएं। देखिए मैं किस तरीके से इसको भूंज रही हूँ। ये मुझे भूंजते हुए दस मिनट ही हुए थे, ये इस तरीके से बनके तैयार हुआ है। और इसको साथ ही साथ छुटाते ज़रूर जाएं, जिससे ये हमारा जल जलेगा नहीं। अब ये मुझे भूंजते हुए पंद्रह मिनट हो गए थे। पंद्रह मिनट में हमारी देखिए जब इस तरीके से इसका सारा पानी ख़त्म हो जाए तो हमारा भुंज के तैयार है। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हींग, एक चम्मच आमचूर पाउडर और एक चम्मच इसमें नमक डाल के चला लिया था। इसको एक थाली में ठंडा होने रख दिया। हमने यहाँ आटा लिया है और इसमें हम पानी डाल के इसको लगाएंगे। इसमें मैंने एक चम्मच कसूरी मेथी और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, आधी चम्मच नमक डाला है। ये हमारा इसको हम लगा के ढक के हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम अपनी सब्जी बनाते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, इसमें चार से पाँच टेबल स्पून तेल डाला है। आप अपने अनुसार तेल डाल सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा, जब ये फ्राई हो जाए आधी चम्मच हींग और हमने एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम इसको अच्छे से चला के हमने एक बड़ा चम्मच गरम मसाला कुटा हुआ ले लिया है, खड़ा जो होता है। इस ये जब भुन जाए तो हमने यहाँ तीन टमाटर रफली चॉप करके काट लिए थे, उसको भी इसमें डाल देंगे। हमने एक चम्मच खड़ा धनिया लिया है, उसको क्रश करके इसमें डाल दिया है। आधी चम्मच नमक डाला है। अब इसको अच्छे से ढककर दो से तीन मिनट के लिए टमाटर पकाएंगे। दो से तीन मिनट बाद देखेंगे। अब ये हम चमचे की सहायता से इसको अच्छी तरीके से दबा दबा के इसको प्यूरी बना लेंगे। अब यहाँ एक तेज़पात पत्ता डाला है हमने। यहाँ पे किचन किंग मसाला यहाँ पे डेढ़ चम्मच डाला है, आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। यहाँ मैंने एक कसूरी लाल मिर्च ली है, इसको भी हमने एक बड़ा चम्मच डाला है।
हमने यहाँ पे ब्लैक पेपर मतलब काली मिर्च ली है, इसको भी हमने यहाँ पे आधी चम्मच डाला है। तीन हरी मिर्च को लंबा लंबा काट के ले लिया है। अब सब मसालों को हमें अच्छी तरीके से चलाते हुए भूनना है। देखिए कितनी परफेक्ट ग्रेवी तैयार हुई है। ये जब हमारे इस तरीके से भुन जाए, हमने एक चम्मच इसमें अमचूर पाउडर डाला है, इसको अच्छी तरीके से चलाएंगे। जब हमारा ये देखिए तेल छोड़ने लगे तो हमारी ग्रेवी पक के तैयार है। अब हमने इसमें पाँच से छः बॉयल आलू लिए थे, इसको फोड़ लिया था हाथ से। अब हम इसको इसमें डाल के अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए फ्राई करेंगे। ये बहुत ही डिलीशियस सब्जी बनके तैयार होती है। यहाँ मैंने एक ग्लास पानी लिया है, इसमें एक ग्लास पानी डाला है और इसको चलाया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा ग्लास पानी और लिया है, उसको भी इसमें ऐड कर दिया है। कुल मैंने यहाँ डेढ़ ग्लास पानी लिया है। अब हम इसको ढककर दस मिनट के लिए पकाएंगे। दस मिनट बाद हमारी ये देखिए परफेक्ट सब्जी बनके तैयार है। फ्लेम हमें इस मीडियम रखना है। ये हमें इस स्टेज पे हमें गैस बंद कर दें क्योंकि हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। अभी ये सब्ज़ी आपको पतली लग रही होगी, लेकिन ठंडी होने के बाद ये गाढ़ी हो जाती है। तो हमें इसी स्टेज पर इसको सर्व कर लेना है। यहाँ मैंने देखिए एक बाउल में सर्व किया है। ये बहुत ही लाजवाब सब्ज़ी बनके तैयार होती है। चलिए हमारा यहाँ पे आटा भी आ, सेट हो गया है। इस अब हम इसको जो हमने मूंग की दाल का बैटर बनाया था वो भी यहाँ पे रेडी है। अब हम यहाँ पे एक लोई लेते हैं। लोई को हम इस तरीके से हल्के पलोथन में लेके इस तरीके से बेल के और इसमें जो मसाला हमने बनाया था उसको आप अपनी लोई के हिसाब से इसमें मसाला भर भर सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच मसाला भरा है। अब इसको देखिए मैं किस तरीके से दबा दबा के इसको भर रही हूँ। इसे खुलना नहीं चाहिए, बस इसकी जो हम इसको दबाते हैं वो अच्छी तरीके से वो खुल जाएगी तो हमारी कचौड़ी ख़राब हो जाएगी। यहाँ मैंने भर के तैयार कर ली है। अब दूसरी तरीके से मैंने और भर के आपको दिखाया है। ये ऐसे हाथों से दबाते हुए साइड से पतला और बीच में मोटा रहे, इस तरीके से हमें अपनी लोई तैयार करनी है। अब हमने जो बैटर बनाया था उसके एक टेबल स्पून इसमें हमने बैटर डाला है। अब हम इसको भी उसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे। देखिए हम किस तरीके से फोल्ड किया। हमारे यहाँ दोनों लोई बन के तैयार हैं। इसी तरीके से मैंने सारी लोई बना ली हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे बेल के तैयार कर ली हैं।
इसी तरीके से मैंने दूसरी भी बेल के तैयार कर ली और मैंने सारी यहाँ पे बेल के तैयार कर ली थी। अब हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैंने तेल डाला है। अब यहाँ पे हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब इसके बाद हमें इसमें मैंने दोनों कचौड़ियों को डाल दिया फ्राई होने के लिए। अब हमें इसको छूना बिल्कुल नहीं है, जब तक ये कचौड़ी ऊपर देखिए इस तरीके से ना आ जाए। अब हम इसको पलट पलट के सेकेंगे। ये पूरी कचौड़ियाँ सिकने में मुझे तीन से चार मिनट लग गए थे या पाँच मिनट भी लग सकते हैं। यहाँ मेरी कचौड़ियाँ बनके तैयार हैं। ये एकदम परफेक्ट ठेले स्टाइल कचौड़ी बनके तैयार हैं। ये देखिए, मैं आपको यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ। ये बहुत ही लाजवाब है। एक बार इसको बनाइएगा ज़रूर। अगर एक बार बना ली तो आप इसको बार बार बनाकर खाएँगे। देखिए इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी भरी हुई है। है ना लाजवाब? अब हम यहाँ पे जो हमने सब्ज़ी बनाई थी उसको एक बाउल में सर्व करते हैं। यहाँ मैंने सब्ज़ी को एक बाउल में सर्व किया। देखिए धीरे धीरे ये सब्ज़ी गाढ़ी होने लगी है। इसी तरीके से आप थोड़ी पतली सब्ज़ी हो तभी उसको उतार लें। आपने यहाँ पे एक चार चम्मच दही लिया था, इसको अच्छे से फेंट के इसमें आधी चम्मच चीनी डाल दिया है। अब हम इसको भी इसके ऊपर सर्व करेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। ये मानिए इसको डालने से इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। अब यहाँ मैंने इस तरीके से प्लेट में सर्व करके आपको दिखाया है। ये दूसरी तरीके से मैंने इस तरीके से जैसे ठेले में देते हैं ना, वहाँ वो दोने में देते हैं, मैंने यहाँ इस तरीके से आपको सर्व किया है। देखिए, है ना लाजवाब? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट्स में बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।